नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आपका Indian football का एक और नए एपिसोड के अंदर, जहां पर हम लोग बात करने वाले हैं हीरो Indian super league से रिलेटेड कुछ huge transfer updates, AFC Champions League spot और आई लीग मैच अपडेट्स के बारे में। लेकिन गाइस उससे पहले एक और बात की अगर आप Indian football के साथ जुड़े रहना चाहते हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन। और अगर आप फेसबुक पर इस वीडियो को देख रहे हो तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक, शेयर और फॉलो, ताकि इसी तरीके का Indian football से रिलेटेड हर एक इंपॉर्टेंट जानकारी रेगुलरली आपको हमारे इस चैनल पर जानने को मिलता रहे। और वीडियो अगर अच्छे लगे तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक भी जरूर कर देना। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज गाइस सबसे पहले एटीके मोहन बागान के बारे में बात कर लेते हैं। तो एटीके मोहन बागान का जो कैप्टन है गाइस प्रीतम कोटाल, उनके साथ एटीके मोहन बागान का कॉन्ट्रैक्ट इसी समर ट्रांसफर विंडो में ही खत्म होने वाले हैं। लेकिन गाइस कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो उससे पहले ही एटीके मोहन बागान का मैनेजमेंट ने यहाँ पर प्रीतम कोटाल को चार साल का एक लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन का ऑफर भेज दिया है। और ये गाइस प्रीतम कोटाल के साथ एटीके मोहन बागान के लिए एक बहुत ही जबरदस्त कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन होने वाले हैं। हालांकि प्रीतम कोटाल ने ये कहा है कि और भी दो ISL क्लबों की तरफ से उनको ऑफर किया गया है, लेकिन जहां तक मुझे लगता है कि प्रीतम कोटाल एटीके मोहन बागान के साथ ही अपना कॉन्ट्रैक्ट को रिन्यू करने वाले हैं। और प्रीतम कोटाल के साथ गाइस एटीके मोहन बागान भी बहुत जल्दी ही अपना कॉन्ट्रैक्ट को एक्सटेंड कर लेंगे। उसके बाद गाइस जो दूसरा ट्रांसफर अपडेट्स निकल कर आए हैं वो जुड़े हैं गाइस चेन्नई एफसी के साथ। तो यहाँ पर गाइस कुछ रिपोर्ट्स के जरिए ये रूमर्स निकल कर आ रहा है कि चेन्नई एफसी उनका यंग इंडियन और वाइटल डिफेंडर जेरी लालरिनजुआला के साथ मोस्ट प्रोबेबली अपने कॉन्ट्रैक्ट को एक्सटेंड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कि आगे जाकर अब इसके बारे में चेन्नई एफसी की तरफ से क्या अपडेट्स निकल कर आते हैं। उसके बाद गाइस चलिए बात कर लेते हैं हीरो आई लीग के बारे में, जो रीस्टार्ट होने में सिर्फ दो ही दिन बाकी है, जिनका पहला मैच होने वाला है थर्ड मार्च को Sreenidi FC versus TRAU FC के बीच में। और यहाँ पर गाइस आई लीग का जो सीईओ है सुनंदो धर, उन्होंने ये कहा है कि पहले दो तीन हफ्तों के अंदर आई लीग का सारे ही मैचेस क्लोज डोर मैचेस ही होने वाले हैं। और उसके बाद यहाँ पर मे बी अप्रैल का फर्स्ट वीक से आई लीग के अंदर फैंस को अलाउ किया जा सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात किया जाए एटीके मोहन बागान का डिफेंडर प्रवीण दास के बारे में, जिन्होंने केरला ब्लास्टर्स एफसी के खिलाफ लास्ट मिनट में एड्रियन लूना के खिलाफ फाउल करके रेड कार्ड कंसीड कर लिया था, उनको गाइस यहाँ पर उस वायलेंट कंडक्ट के वजह से एआईएफएफ डिसिप्लिनरी कमेटी की तरफ से पचास हजार का फाइन लगाया गया है। नेक्स्ट चलिए ट्रांसफर अपडेट्स की तरफ वापस चलते हैं और बात कर लेते हैं FC Goa के बारे में। तो FC Goa के लिए भाई यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा गुड न्यूज सामने निकल कर आए हैं, क्योंकि FC Goa यहाँ पर उनका न्यू कस्टोडियन गोलकीपर के तौर पर एक प्री कॉन्ट्रैक्ट के जरिए साइनिंग करने वाले हैं ओडिशा एफसी का फर्स्ट चॉइस गोलकीपर अर्शदीप सिंह को। तो अर्शदीप सिंह जो पिछले दो सीजन से कमाल का फॉर्म में चल रहा है, last year as a goalkeeper highest save का रिकॉर्ड अर्शदीप का ही था। इस सीजन के अंदर भी इन्होंने ओडिशा एफसी की तरफ से आठ मैचेस खेला है, जहां पर दो क्लीन शीट भी शामिल है।
और यहाँ पर गाइस अब नेक्स्ट सीजन के लिए अर्शदीप सिंह को अपने टीम में साइनिंग करने वाले हैं FC Goa. तो यहाँ पर गाइस FC Goa तो अगले सीजन के लिए अर्शदीप सिंह को अपने टीम में लाने वाले हैं। ऑलरेडी FC Goa के पास धीरज सिंह भी मौजूद है। और इस सिचुएशन में गाइस FC Goa का गोलकीपिंग डिपार्टमेंट के अंदर कंपटीशन काफी बढ़ जाएगा, जिसके जरिए यहाँ पर शायद नवीन कुमार अपने टीम को चेंज कर सकते हैं। और इस हालात में गाइस नवीन कुमार का टीम चेंज करना तय भी है। तो देखते हैं आगे जाकर नवीन कुमार कौन सा क्लबों के साथ ज्वाइन करते हैं और इसके बारे में जब भी कुछ ऑफिशियल अपडेट्स आ जाएगा मैं आप लोगों को जरूर इन्फॉर्म कर दूंगा। उसके बाद गाइस जो अगला ट्रांसफर अपडेट्स निकल कर आए हैं वो जुड़ी है गाइस FC Goa का ही विंगर romario jesuraj और चेन्नई एफसी के साथ। तो यहाँ पर गाइस सबसे बड़ा बाजी आखिर चेन्नई एफसी ने ही मार लिया है, क्योंकि उन्होंने विंगर अलेक्जेंडर romario jesuraj के साथ एक मल्टी ईयर कॉन्ट्रैक्ट में एग्रीड हो चुका है। और अगर आप हमारे चैनल को रेगुलरली फॉलो करते आ रहे हो तो आपको ये बात मालूम भी होगा, क्योंकि जब जनवरी ट्रांसफर विंडो के अंदर छांगते मुंबई सिटी एफसी में शिफ्ट हो चुका था, उसी समय मैंने आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन दे दिया था कि Chennaiyin FC Alexander Romario Jesuraj के ऊपर इंटरेस्ट दिखाया है। इसके अलावा FC Goa के साथ जेसुराज का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो भी इसी समर ट्रांसफर विंडो के अंदर खत्म होने वाले हैं। और यहाँ पर गाइस अब एज ए फ्री एजेंट के तौर पर चेन्नई एफसी तीन साल का एक लॉन्ग टर्म डील में अलेक्जेंडर romario jesuraj को अपने टीम में साइनिंग करने वाले हैं। नेक्स्ट अगर बात किया जाएगा इस नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के बारे में, जिन्होंने अपना आखिरी मैचेस कल एससी ईस्ट बंगाल के खिलाफ वन वन ड्रॉ किया है। एंड गाइस यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का जो हेड कोच है Khalid Jamil, उन्होंने मीडिया को ये बताया है कि नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी के साथ जो उनका कॉन्ट्रैक्ट है एज ए हेड कोच के तौर पर वो और भी एक साल के लिए है। लेकिन जिस तरीके से इस सीजन के अंदर नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी का निराशाजनक परफॉर्मेंस रहा है, उसे देखते हुए क्या नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी एक बार फिर से इनके साथ कंटिन्यू करना चाहेंगे या नहीं, उसके बारे में आप लोगों का क्या राय है वो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइएगा। उसके बाद गाइस चलिए आखिर में हम लोग बात कर लेते हैं AFC Champions League के बारे में। तो यहाँ पर गाइस एएफसी एग्जीक्यूटिव कमेटी ने यह कंफर्म कर दिया था कि इस सीजन से यानी कि ISL सीजन एट से ना तो ISL शील्ड विनर को AFC Champions League में स्पॉट दिया जाएगा और ना ही ISL कप विनर को एएफसी कप में स्पॉट दिया जाएगा। लेकिन गाइस जब एआईएफएफ ने एग्जीक्यूटिव कमेटी के खिलाफ सवाल उठाया था इस डिसीजन पर, उसके बाद एएफसी ने यह कहा है कि एआईएफएफ किस टीम को AFC Champions League में स्पॉट देना चाहता है वो एआईएफएफ खुद डिसाइड कर ले। लेकिन गाइस एआईएफएफ के तरफ से यहाँ पर अभी तक कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया है। और ISL का स्टार्टिंग से ही जितने भी टीम यहाँ पर AFC Champions League का स्पॉट के लिए मेहनत कर रहा है, खास करके Jamshedpur FC, Hyderabad FC और एटीके मोहन बागान, उन तीनों ही टीमों को अगर आखिर में आकर यह कह दिया जाए कि आपको AFC Champions League में पार्टिसिपेट करने का मौका नहीं दिया जाएगा शील्ड जीतने के बावजूद भी, क्योंकि एएफसी अपने कैलेंडर को चेंज करने वाले हैं, तब तो ये उन टीमों के खिलाफ अन्याय हो जाएगा, क्योंकि बहुत पहले से ही यहाँ पर सारे ही team AFC Champions League spot के लिए मेहनत कर रहा है। और शायद इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढते हुए इस सीजन का जो ISL शील्ड विनर है उनको शायद 2024 में AFC Champions League में स्पॉट दिया जाएगा।
और इसके बदले में जो अपकमिंग सीजन होने वाले हैं यानी कि ISL 2022-23 उस सीजन का जो ISL शील्ड विनर है गाइस उनको AFC Champions League में स्पॉट नहीं दिया जाएगा। तो ये शायद हो सकते हैं, इसका एक प्रोबेबिलिटी भी है। और एआईएफएफ की तरफ से गाइस अगर ऐसा किया जाता है तो ये उन टीमों के लिए बहुत ही बड़ा एक गुड न्यूज़ होगा जो पहले से ही मेहनत करते आ रहा है AFC Champions League स्पॉट के लिए, खास करके Hyderabad FC और Jamshedpur FC, क्योंकि उनके पास चांसेस ज़्यादा है। चलिए देखते हैं कि यहाँ पर एआईएफएफ की तरफ से अब क्या डिसीजन लिया जाते हैं और इसके बारे में गाइस आप लोगों का क्या राय है वो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर बताइएगा। चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए बाय बाय।